नमस्कार, आपका स्वागत है जानो और मानो में। मैं AnjuMViyala, इंटरजाइनर वास्तुशास्त्री और न्यूमरोलॉजिस्ट आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे मूलांक नौ के बारे में या Personality No.9 के बारे में। जिन भी व्यक्ति का जन्म नौ, अठारह या सत्ताईस तारीख को किसी भी महीने या किसी भी ईयर को होता है, उनका Personality No.9 होता है। Personality No.9 को रूल करता है प्लैनेट मार्स या मंगल बोल सकते हैं। और हम सबको पता है मार्स एक फायर प्लैनेट है। फायर प्लैनेट होने के कारण ये रिप्रेजेंट करता है बहुत सारी एनर्जी को, बहुत पावर को, बहुत सारा एग्रेशन को, विल पावर को, करेज को और बहुत सारा एंगर को। तो आइए आज हम देखते हैं Personality No.9 में क्या-क्या क्वालिटीज़ होती हैं और ये मार्स की जो भी क्वालिटीज़ हैं वो नंबर नाइन में कैसे रिफ्लेक्ट होती हैं। तो आइए देखते हैं। Personality No.9 वाले बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत पंक्चुअल होते हैं और साथ ही साथ बहुत एम्बिशियस भी होते हैं। उनको डिले ऑफ वर्क नहीं पसंद है, वो बहुत टाइम टू टाइम अपना काम करना चाहते हैं और बहुत मेहनत से और निष्ठा से अपने काम को कंप्लीट करते हैं। They dream big and achieve it too. तो उनकी यही क्वालिटी रहती है जो उनको आगे लेके जाती है। वो बहुत गुड लुकिंग होते हैं, बोल्ड होते हैं, स्मार्ट होते हैं, क्विक डिसीजन मेकर रहते हैं। मैं बोल सकती हूँ कि वो डिफ़िकल्टीज़ में शायद ज़्यादा अच्छे से वर्क करते हैं। वो कभी किसी चीज़ से घबराते नहीं हैं, कभी कोई मुसीबत आती है तो उसको लेके नहीं बैठते हैं, डिप्रेशन में इतनी जल्दी से नहीं आते हैं। वो उससे बाहर निकलने का रास्ता ढूंढते हैं और उस पर जल्द से जल्द वर्क ऑन करते हैं। उनकी मॉरल वैल्यूज़ बहुत अच्छी रहती है, उनका विल पावर बहुत अच्छा रहता है और यही सब क्वालिटीज़ जो उनकी है वो बहुत इंस्पायर करती है दूसरों को, इसलिए वो बहुत इंस्पिरेशनल बन जाते हैं लोगों के लिए। लोग उनसे सीखना चाहते हैं कि मुसीबत से कैसे पार करने का पॉजिटिवली। वो बहुत अच्छे प्लानर्स रहते हैं, हर काम को अपनी प्री प्लानिंग के साथ करते हैं। उनको बहुत इंट्यूशंस होते हैं, बोल सकते हैं कि दे आर वेरी इंट्यूटिव और उनके अंदर एक इनर एनर्जी रहती है, इनर एक सेंस रहता है जिससे वो अपने काम को सूझबूझ के साथ कर पाते हैं, वेल प्लान कर पाते हैं और उनका एक प्रेजेंस ऑफ माइंड हमेशा रहता है। वो बहुत एनर्जेटिक रहते हैं, अपना काम जल्दी जल्दी करना चाहते हैं और लोगों से भी एक्सपेक्ट करते हैं जो उनके आसपास हैं कि वो भी इतनी ही एनर्जी के साथ काम करें। वो बहुत एडवेंचरस भी रहते हैं, उनको एडवेंचर करना, ट्रैवल एंड टूरिज़्म में नई नई जगहों को एक्सप्लोर करना उन्हें बहुत पसंद रहता है। वो बहुत कॉम्पिटिटिव भी रहते हैं, उन्हें अपने काम में आगे बढ़ना, अपने कलीग्स के आगे निकलना, मगर एक हेल्दी कंपटीशन रहता है। वो अपने पूरे डेडिकेशन के साथ काम करना चाहते हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं।
और उनकी सबसे विशेष क्वालिटी जो मुझे बहुत पसंद है कि they are very good friends, very helpful, very kind. वो किसी भी हद तक अगर चाहते हैं किसी को हेल्प करना तो वो किसी भी हद तक जाएंगे उसके अच्छाई के लिए, उसको हेल्प करने के लिए। कभी-कभी वो अपनी हेल्थ का भी ध्यान नहीं रखते हैं, दूसरों की इतनी अच्छे से हेल्प करते हैं। अब हमने जान लिया Personality No.9 की क्या-क्या क्वालिटीज़ होती हैं। आइए अब हम जानते हैं Personality No.9 को किन क्वालिटीज़ का थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहली क्वालिटी जो उनकी है कि वो बहुत शॉर्ट टेम्पर्ड रहते हैं, उनको बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, वो गुस्से में कुछ भी बोल देते हैं। इस कारण उनकी काफ़ी, अ, मनमुटाव क्रिएट हो जाते हैं फ्रेंडशिप में और रिलेशंस में। इस चीज़ का उनको ध्यान रखना चाहिए, थोड़ा सा काम रह के सोच समझ के बोलिए ताकि बाद में आपको ही पछतावा ना हो, गिल्ट ना हो उस चीज़ का। जैसे मैंने बताया Personality No.9 को डिले ऑफ वर्क नहीं पसंद है। किसी कारण कभी ऐसा होता है काम डिले हो जाते हैं तो आपको पेशेंस रखना चाहिए, अपने कलीग के साथ ना लड़ाई झगड़ा करना चाहिए, ना कोई मन मुटाव रखना चाहिए। कभी-कभी सर्कमस्टेंसेस ऐसे होते हैं कि काम डिले हो जाता है, तो आप काम रहिए और पेशेंस रख के काम लीजिए और करिए। Personality No.9 वाले बहुत फिकल माइंडेड रहते हैं, वो एक जगह पेशेंस से बैठ नहीं सकते हैं, वो कुछ ना कुछ करते रहेंगे, हमेशा एनर्जेटिक रहते हैं। काफ़ी टाइम इस कारण उनको छोटी-मोटी इंजरीज होती रहती है। तो आप काम रहिए, जैसे मैंने बोला आपको पेशेंस की बहुत ज़रूरत है। आप अपने ऊपर थोड़ा सेल्फ कंट्रोल रखिए, थोड़ा सा एक बोले ठहराव लाइए, चीज़ों को समझिए और अपना ध्यान रखिए, क्योंकि आपकी इतनी हड़बड़ करने के कारण आपको काफ़ी टाइम इंजरीज हो जाती हैं, वो आपके लिए ही पेनफुल रहती हैं और आपके आसपास वाले भी उससे परेशान होते हैं। तो ध्यान रखिए अपना भी और सबका भी। Personality No.9 वाले, जैसे अब सबको पता है, अब वो फियर फाइटर्स रहते हैं, वो शायद ऑड्स में ज़्यादा अच्छा वर्क करते हैं, मगर कभी-कभी ऐसा होता है कि वो फेलियर्स के कारण डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो मैं नंबर 9 वालों को यही बोलूँगी, आपकी जो सबसे अच्छी क्वालिटीज़ है फाइट बैक करने की, उसको एनहेंस करिए और कभी भी डिप्रेशन में ना जाइए। कभी-कभी काम की जल्दी-जल्दी में आप हेस्टी डिसीजन ले लेते हैं, उसके लिए आप अपने आप को काम रखिए और सोच समझ के डिसीजन लीजिए। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि थोड़ा ये lottery system and share market और जो भी शॉर्टकट वाले मेथड होते हैं उनसे आप दूर रहिए, because आपका लक इतना साउंड नहीं है इन सब चीज़ में कोप अप करके और सक्सेसफुल निकलने के लिए। आप अपने हार्डवर्क के साथ और अपने खुद की क्वालिटी से ही आगे जा सकते हैं और सक्सेस पा सकते हैं। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिए।
आइए अब हम जानते हैं Personality No.9 के लिए क्या-क्या करियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं। Personality No.9 के लिए वो करियर जिसमें हार्ड वर्क इन्वॉल्व है, जो भी जॉब जिसमें हार्ड वर्क इन्वॉल्व है वो बहुत अच्छा सूट होगा। जैसे वो डिफेंस में जा सकते हैं, मिलिट्री में जा सकते हैं, वो पॉलिटिकल फील्ड्स में भी काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। They can be very good sport person, they can do wonders in mining, in machinery industries, engineering में बहुत अच्छा कर सकते हैं। इम्पोर्ट एक्सपोर्ट वो कोई भी रेड मटेरियल का करते हैं तो उनके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। They can be a good writers या पब्लिशर्स बन सकते हैं। वो अपना जिम खोल सकते हैं, वो अच्छे फिजिकल ट्रेनर्स बन सकते हैं, वो रेसलर्स भी अच्छे बन सकते हैं। जैसे मैंने बोला कि उनको स्वेट रिलीज़ करना बहुत ज़रूरी है, बहुत सारा हार्ड वर्क ज़रूरी है, तो जो भी काम में हार्ड वर्क रिक्वायर्ड है उसमें वो वंडर्स क्रिएट कर सकते हैं। आइए अब हम जानते हैं Personality No.9 के लिए क्या-क्या लकी नंबर्स हैं। Personality No.9 के लिए लकी नंबर या फ्रेंडली नंबर बोल सकते हैं, वो है 3, 5 एंड 6। और उनका 9 नंबर भी आपके एक्सपीरियंस से आपको पता चलेगा आपके लिए वो फेवरेबल है कि नहीं, क्योंकि मैं इसलिए बोल रही हूँ कि 9 नंबर ऐसे ही शॉर्ट टेम्पर्ड रहता है। अगर आप 9 नंबर के साथ और जुड़ जाते हैं तो शायद एग्रेशन और बढ़ सकता है। तो आप अपने इंडिविजुअली डिसाइड करिए कि आपको 9 नंबर लकी है कि नहीं। Personality No.9 के लिए लकी कलर्स हैं lighter shades of red, dark red को आप अवॉइड करिए और पिंक अच्छा रहेगा आपके लिए, ग्रीन अच्छा रहेगा, ब्राउन अच्छा रहेगा और सन के सारे कलर्स मैं आपके लिए बोल सकती हूँ अच्छा रहेगा। आपको जो अवॉइड करना है वो है ब्लैक कलर और डार्क रेड कलर आप अवॉइड कर सकते हैं। आइए अब हम जानते हैं Personality No.9 की क्वालिटीज़ को एनहांस करने के लिए क्या-क्या रेमेडीज़ हैं। सबसे पहली रेमेडी जो सबसे अच्छी है, जो आपको लाइफ टाइम नंबर 9 को करना चाहिए, वो है कि कोई ना कोई फिजिकल एक्टिविटी में आपको हमेशा इन्वॉल्व रहना है। जैसे आप योगा कर सकते हैं, आप एक्सरसाइज कर सकते हैं या simple 30 minutes walk every day आप कर सकते हैं। Because मैंने आपको बोला कि आपको हार्ड वर्क और स्वेट आउट करने का बहुत ज़रूरी है, वो आपको लाइफ टाइम स्वस्थ रखेगी। सेकेंडली, आप अगर चाहें तो रेगुलर ब्लड डोनेट कर सकते हैं if you are healthy and willing to donate blood, because इससे जो भी आपकी छोटी-मोटी आम ज़िंदगी में इंजरीज़ होती है, जिससे थोड़ा बहुत खून निकल जाता है या एक्सीडेंटल इश्यूज़ आपकी लाइफ में आते हैं, उससे आपको राहत मिलेगी। शायद आप काफ़ी हद तक उन चीज़ को अवॉइड कर पाएंगे। थर्डली, आप ट्यूसडेज़ एंड संडेज़ को आप फास्ट रख सकते हैं। फास्ट पॉसिबल नहीं है तो आप दान कर सकते हैं किसी भी येलो स्वीट का या येलो चीज़ का या मसूर की दाल आप डोनेट कर सकते हैं किसी नीडी पर्सन को। फोर्थली, आपको हमेशा ध्यान रखना है कि हम सबको ही रिस्पेक्ट करना चाहिए एल्डर्स को। वैसे आपको स्पेशली अपने बड़ों को, और अपने कलीग्स को, जो भी आपके साथ छोटे बड़े लोग रहते हैं, उनको रिस्पेक्ट करना है और सबको इज्जत के साथ बिहेव करना है, उनको अच्छे से डील करना है। आप डेली हनुमान चालीसा का पाठ भी कर सकते हैं या सुन भी सकते हैं। अगर डेली पॉसिबल नहीं है तो आप एवरी ट्यूसडे हनुमान चालीसा का पाठ करिए या सुनिए। आप ट्यूसडे को हनुमान जी के मंदिर भी जा सकते हैं, वहाँ पे प्रसाद चढ़ा सकते हैं, येलो कलर के लड्डू चढ़ा सकते हैं। आप जो भी नीडी पर्सन है उनको डोनेशन दे सकते हैं, आप उनको खाना खिला सकते हैं। ये सब आपको लाइफ टाइम बहुत काम आएगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो it will be very beneficial for you. एक क्लास में जाते जाते एक छोटी सी रेमेडी मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप अपने वॉलेट या पर्स में एक छोटा सा रेड कलर का कपड़ा रख सकते हैं अपना लक को एनहेंस करने के लिए। आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। जो भी रेमेडीज़ मैंने Personality No.9 के लिए बताई है वो आप ज़रूर आजमाएंगे और अपने लाइफ में उनका लाभ उठाएंगे। नमस्कार।